Bollywood की दबंग गर्ल कही जाने वाली अभिनेत्री सोनाक्षी सिन्हा, जिन्होंने बहुत ही कम समय में बॉलीवुड में एक अपनी अलग ही पहचान बनाई है। इन्होंने अपनी एक्टिंग से सभी को अपना दीवाना बना दिया। सोनाक्षी सिन्हा की गिनती उन अभिनेत्रियों में होती है जिन्हें बॉलीवुड का हर कोना कोना जानता है, जिन्होंने बॉलीवुड की कई फिल्मों में अपने अभिनय का जलवा दिखाया है और अपनी अदाओं से हर किसी को घायल कर दिया। दोस्तों, आप इनके बारे में तो सब कुछ जानते होंगे, लेकिन सोनाक्षी के भी ऐसे राज हैं जिन्हें शायद ही आप जानते होंगे। इसलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको सोनाक्षी सिन्हा के छुपे हुए राजों से रूबरू करवाने वाले हैं। तो जानने के लिए बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। और अगर आप भी सोनाक्षी सिन्हा के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। बॉलीवुड की most popular actress Sonakshi Sinha का जन्म 2 जून उन्नीस सौ सतासी को पटना में हुआ था, लेकिन इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई मुंबई से ही पूरी की। फिल्मी परिवार से होने के बाद भी सोनाक्षी सिन्हा ने कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर के तौर पर अपने अभिनय करियर की शुरुआत की थी, क्योंकि ये खुद को एक एक्ट्रेस बनने के लायक नहीं मानती थी। ये स्टार्टिंग में काफ़ी मोटी नज़र आती थी, इसलिए उन्होंने ना चाहते हुए अपने करियर की शुरुआत कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर के तौर पर की। लेकिन इन्होंने खुद को एक एक्ट्रेस के रूप में डालने के लिए बहुत मेहनत करी और इसी वजह से साल 2010 में आई फिल्म दबंग में सलमान खान के साथ इन्होंने बॉलीवुड में डेब्यू किया। इस फिल्म में उनके अभिनय को इतना पसंद किया गया कि इन्हें जल्दी कई मूवियों के ऑफर मिलने लगे, जिसमें राउडी राठौर, लुटेरा और आर राजकुमार जैसी सुपरहिट फिल्में शामिल है। सोनाक्षी सिन्हा ने आज भी अपने अभिनय करियर को जारी रखा है, जहां यह हाल ही में आई film Bhuj the pride of India में नजर आई थी। दोस्तों, आपको बता दें कि सोनाक्षी सिन्हा करोड़ों रुपए कमाती है, फिर भी अपने जेब खर्चे के लिए पैसे वे अपने पेरेंट्स से ही लेती है। बता दें कि सोनाक्षी सिन्हा कहीं पर भी जाती है तो अपने साथ एक्स्ट्रा कपड़े जरूर लेकर जाती है। सोनाक्षी सिन्हा की एक्टिंग का तो हर कोई दीवाना है, भला हो भी क्यों ना, क्योंकि Sonakshi Sinha multi talented actress जो है। बता दें कि सोनाक्षी सिन्हा एक्टिंग के साथ साथ सिंगिंग भी करती है और इसके अलावा कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर भी है। अगर बात करें सोनाक्षी सिन्हा के कंट्रोवर्सी के बारे में तो बता दें कि जब कौन बनेगा करोड़पति में सोनाक्षी सिन्हा से सवाल पूछा गया कि रामायण में हनुमान जी संजीवनी किसके लिए लाए थे, तो इस सवाल का जवाब वो नहीं दे पाई थी, जिस वजह से लोगों ने सोनाक्षी सिन्हा को काफ़ी ज़्यादा ट्रोल भी कर दिया था। दोस्तों, सोनाक्षी सिन्हा सिंगल है, लेकिन उनका नाम कई बड़े एक्टर और बिजनेसमैन के साथ जोड़ा जा चुका है, जहां इनके योगा टीचर आदित्य श्रॉफ के साथ रिलेशन में रह चुके हैं, लेकिन ये रिश्ता ज़्यादा दिन तक नहीं चला, फिर दोनों अलग हो गए। वहीं दबंग फिल्म में काम करने के दौरान इनका नाम सलमान खान के साथ भी जोड़ा गया था, लेकिन सोनाक्षी ने सलमान के साथ अफेयर की खबरों को हमेशा अफवाह बताया और इन खबरों को विराम दे दिया। बता दें कि तब से लेकर अब तक सोनाक्षी सिन्हा सिंगल है और अपने करियर पर फोकस कर रही हैं। वैसे दोस्तों, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।